लोकसभा से पारित होने के बाद अब जीएसटी की राह में कानूनी तौर पर काफी कम अड़चने रह गई हैं। बुधवार को राज्यसभा में जीएसटी से संबंधित विधेयक चर्चा के लिए रखे जाएंगे। हालांकि ये चारों विधेयक टैक्स के मामलों से जुड़े होने की वजह से मनी बिल के तौर पर लाए गए हैं और इस लिहाज से राज्यसभा में जरूरी संख्या न होने के बावजूद भी सरकार को इस राज्यसभा से पारित कराना जरूरी नहीं। राज्य सरकारों को अब अपनी राज्यों की विधानसभाओं में स्टेट जीएसटी विधेयक को पारित करना जरूरी है। इसके साथ ही जीएसटी पर कानूनी पहलू पर काम पूरा हो जाएगा। जीएसटी के लिए जरूरी आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करीब पूरा हो चुका है और जीएसटी नेटवर्क से राज्यों के वैट सिस्टम और केंद्र के सीबीईसी सिस्टम को एक ही प्लेटफॉर्म पर लाना होगा। कारोबारियों के लिए रजिस्ट्रेशन, रिटर्न, रिफंड, वैल्यूएशन संबंधी जरूरी नियमों को अब जारी कर दिया गया है, जिसके बाद कारोबारी अपनी तैयारियां शुरू कर सकते हैं।
Industry has been given the key set of four rules which they were demanding so that they can do their own uh, automation process. That those rules are uh, valuation, credit flows, composition, and uh, in the past five more rules have been given. So the industry now is in a position to gear up, prepare its software, and from the stipulated date, GST can be rolled out.
छोटे कारोबारियों को राहत देने के लिए 20 लाख तक के टर्नओवर वाले कारोबारियों को जीएसटी के दायरे से बाहर किया गया है। 20 से 50 लाख तक के टर्नओवर वाले कारोबारियों को साधारण रिटर्न भरना होगा और जीएसटी की दर एक फीसदी से ढाई फीसदी के बीच रखी गई है। लिहाजा छोटे कारोबारियों को चिंता की जरूरत नहीं। जीएसटी की दरें पहले ही तय की जा चुकी हैं और 18-19 मई को श्रीनगर में होने वाली जीएसटी काउंसिल की बैठक में इस पर फैसला लिया जाएगा कि कौन सी वस्तुओं और सेवाओं को किस दायरे में रखा जाए। Ajay Mishra, DD news, Delhi.